हेलो एवरीवन, तो आज हम करेंगे करंट अफेयर्स 8 दिसंबर 2020 के daily best current affairs series और मैं हूं jiten verma. तो चलिए करते हैं शुरुआत। आयुष निर्यात को बढ़ावा देने के लिए वाणिज्य और उद्योग मंत्रालय और आयुष मंत्रालय ने आयुष निर्यात संवर्धन परिषद, that means AYUSH export promotion council AEPC, जिसको हिंदी में बोलते हैं आयुष निर्यात संवर्धन परिषद, की स्थापना करने का निर्णय लिया है। आयुष मंत्री कौन है? आयुष मंत्री हमारे श्रीपद यसो नायक, ठीक है। और आयुष की फुल फॉर्म क्या है? A for Ayurveda, Ayurveda, Y से है योगा, यू से है उनानी, एस से है सिद्धा और एच से है होम्योपैथी, होम्योपैथी। ये इसकी फुल फॉर्म है, ये आपको याद रखना है। और सदानंद गौड़ा की बात करें तो सदानंद गौड़ा है हमारे रासायनिक, रासायनिक एवं उर्वरक मंत्री, जिसको बोलते हैं केमिकल एवं फर्टिलाइजर। मनसुख मांडविया है हमारे शिपिंग मिनिस्टर, शिपिंग मंत्री है। प्रहलाद पटेल है हमारे पर्यटन एवं सांस्कृतिक मंत्री, पर्यटन एवं सांस्कृतिक, सांस्कृतिक मंत्री, ये आपको याद रखना है। हर्षवर्धन ने वस्तुतः द्वितीय कैंसर जीनोम एटलस TCGA 2020 सम्मेलन का उद्घाटन कहाँ किया? इन्होंने किया है नई दिल्ली में। और हर्षवर्धन है हमारे स्वास्थ्य मंत्री, स्वास्थ्य मंत्री, साइंस विज्ञान मंत्री हैं और भूविज्ञान मंत्री हैं, जिसको बोलते हैं साइंस एंड टेक्नोलॉजी और भूविज्ञान, अर्थ साइंस, भूविज्ञान, तीन डिपार्टमेंट है इनके पास। और अभी भूविज्ञान की बात करें तो भूविज्ञान ने एक ऐप लॉन्च की थी जिसका नाम है मौसम, मौसम। और इन्होंने एक नेटवर्क लॉन्च किया था जिसका नाम है K R C net, K R C net, ये आपको याद रखना है, के आर सी नेट। और एक ऐप लॉन्च की थी जिसका नाम है मौसम। और अगर कैंसर की बात करें तो विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? 4 फरवरी को। और भारतीय कैंसर अवेयरनेस डे यानी नेशनल कैंसर अवेयरनेस डे ये मनाया जाता है 7 नवंबर को। Okay, cancer, national cancer awareness day 7 नवंबर को और विश्व कैंसर दिवस कब मनाया जाता है? 4 फरवरी को। 2021 में विश्व आर्थिक मंच की मेजबानी कौन करेगा? तो ये करेगा सिंगापुर। पहले ये स्विट्जरलैंड में होनी थी, तो अभी कोविड की वजह से इसको सिंगापुर में शिफ्ट कर दिया, तो अभी ये होगी सिंगापुर में, ठीक है। तो अब ये होगी सिंगापुर में। और विश्व आर्थिक मंच का मुख्यालय कहाँ पे है? जिनीवा में। जिनीवा, जिनीवा कहाँ पे है? स्विट्जरलैंड में। अपने उपन्यास the city and the sea के लिए तीसरा रविंद्रनाथ टैगोर साहित्य पुरस्कार कौन जीता है? ये जीती है राजकमल झा और इनको मिले हैं पाँच हजार यूएस डॉलर की राशि मिली है इनको इनाम के रूप में। और ये जो अवार्ड है ये कहाँ से अनाउंस हुआ है? कोविड नाइन्टीन की वजह से ये वर्चुअली अनाउंस हुआ है, डेनमार्क देश है वहाँ से अनाउंस हुआ है। और डेनमार्क की जो राजधानी है वो है कोपेनहेगन, कोपेनहेगन, ठीक है, कोपेनहेगन जो है वो डेनमार्क की राजधानी है। और स्टीफन किंग ने अभी एक बुक लिखी थी जिसका नाम है if it bleeds, ठीक है, इफ इट ब्लीड्स, ये आपको याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट है। और शोभा डे, नॉट शोभा का दिन, शोभा डे, शोभा डे एक राइटर है। इन्होंने कौन सी बुक लिखी है? इन्होंने लिखी है लॉकडाउन, लॉकडाउन लिएजन्स, ये बुक लिखी है शोभा डे ने। अमिश त्रिपाठी ने कौन सी बुक लिखी है? The legend of, the legend of Suheldev, the legend of Suheldev, ये बुक लिखी है अमिश त्रिपाठी ने। तो आपको तीनों बुक याद रखनी है, बहुत इंपॉर्टेंट है। जेहान दारूवाला 2020 के साखिर ग्रैंड प्रिक्स में फार्मूला टू रेस जीतने वाले पहले भारतीय कहाँ बने हैं? ये बने हैं बहरीन में, ये रेस बहरीन में हुई थी। तो जेहान दारूवाला बन गए हैं पहले भारतीय। और बहरीन की अगर हम राजधानी की बात करें तो वो है मनामा, और जो मुद्रा है वो है दिनार, दिनार उसकी मुद्रा है, बहरीनी दिनार बोलते हैं उसको। जून 2021 में कौन सा देश एशिया कप की मेजबानी करेगा? तो ये है श्रीलंका, श्रीलंका करेगा मेजबानी। और 2022 में अगर मैं बात करूं तो कौन करेगा? पाकिस्तान, पाकिस्तान करेगा 2022 में एशिया कप की मेजबानी। और जो 2023 का वर्ल्ड कप होना है, क्रिकेट वर्ल्ड कप, वो कहाँ पे होना है? वो होना है इंडिया में, भारत में। और अगर हम ऐसे ही स्पोर्ट्स की बात करें तो ओलंपिक्स की बात करें तो 2021 के ओलंपिक्स कहाँ पे होने हैं? वो होने टोक्यो में, टोक्यो में होने हो। टोक्यो कहाँ पे है? जापान में। 2024 के कहाँ पे होने हैं? 2024 के हो गए हमारे पास पेरिस में। पेरिस जो है राजधानी है फ्रांस की, फ्रांस की राजधानी पेरिस में। 2028 के ओलंपिक्स कहाँ पे हो गए? 2028 के हो गए लॉस एंजल्स में। लॉस एंजल्स कहाँ पे है? अमेरिका में, यूएस में है लॉस एंजल्स, वहाँ पे हो गए 2028 के, ठीक है। और 2021 वाले 2020 में होने थे ओलंपिक्स, पर कोविड नाइन्टीन की वजह से अब ये 2021 में हो गए। कहाँ पे? टोक्यो में। टोक्यो है जापान में। बहरीन के बहरीन इंटरनेशनल सर्किट 2020 का खिताब किसने जीता? किसने जीता? तो जीता है सर्जियो पेरेज ने, सर्जियो पेरेज ने जीता है। बहरीन इंटरनेशनल सर्किट में दो तरह की रेस हुई है, फार्मूला टू, फार्मूला टू जीती है जेहान दारूवाला ने, अभी पिछले क्वेश्चन में आया था जेहान दारूवाला ने। जेहान दारूवाला कहाँ के हैं? इंडिया के हैं, भारत के। और सर्जियो पेरेज ने जीती है फार्मूला वन रेस, जेहान दारूवाला ने जीती है फार्मूला टू और सर्जियो पेरेज ने जीती है फार्मूला वन रेस। और बहरीन का मैंने आपको बता दिया है, राजधानी है मनामा और दिनार जो है उसकी मुद्रा है। मैक्स वर्स्टापन ने भी एक फार्मूला वन रेस जीती थी अभी, वो जीती थी सत्तरवीं वर्षगांठ पे, ग्रांड प्रिक्स की जो सत्तरवीं वर्षगांठ थी उस पर उन्होंने एक रेस कराई थी जिसको जीता था मैक्स वर्स्टापन ने। ये इंपॉर्टेंट है, आपको याद रखना है। भारत के ड्रग्स कंट्रोलर जनरल डीजीसीआई से कोवैक्सीन नामक स्वदेशी रूप से विकसित कोविड नाइन्टीन वैक्सीन के लिए आपातकालीन उपयोग प्राधिकरण मांगने के लिए आवेदन किसने प्रस्तुत किया? ये क्या है? भारत बायोटेक ने। भारत बायोटेक ने दवाई बनाई है कोवैक्सीन, अब ये उसके यूज़ के लिए, आपातकालीन यूज़ के लिए इन्होंने मांग की है। और एस आई आई भी एक इंस्टीट्यूट है जो दवाई बनाता है, उसका नाम है serum institute of India, serum institute of India, ठीक है। और जो इसके चेयरमैन है उनका नाम है अदार पूनावाला, अदार पूनावाला, पूनावाला।
संयुक्त राष्ट्र निवेश संवर्धन पुरस्कार 2020 को व्यापार और विकास पर संयुक्त राष्ट्र सम्मेलन द्वारा किस संगठन को प्रदान किया गया है? तो ये अवार्ड मिला है इन्वेस्ट इंडिया को, इन्वेस्ट इंडिया को मिला है, ठीक है। और यूनाइटेड, इसकी फुल फॉर्म क्या है? United Nation Conference on Trade and Trade and Development. और इसका जो मुख्यालय है, इसका मुख्यालय है जिनीवा में। जिनीवा कहाँ पे है? जिनीवा है स्विट्जरलैंड में। और स्विट्जरलैंड में डब्ल्यू एच ओ का मुख्यालय भी है, जो कि है विश्व स्वास्थ्य संगठन बोलते हैं, वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन। इसका मुख्यालय भी कहाँ पे है? जिनीवा में। और इसके जो हेड हैं, जो उसके मुख्य कार्यवाहक हैं, चेयरमैन हैं, उनका नाम है टेड्रोस अधानोम। टेड्रोस अधानोम, ये आपको याद रखना है। पुरुष और महिला वर्ग में विश्व एथलेटिक्स पुरस्कार 2020 किसने जीता है? पुरुष में जीता है मोंडो डुप्लांटिस ने, और महिला की बात करें तो ये जीता है यूलिमार रोजर्स ने, ठीक है, यूलिमार रोजर्स ने। और विश्व एथलेटिक्स को हम बोलते हैं I A A F, I A A F भी बोला जाता है इसको, अंतर इसको बोलते हैं इंटरनेशनल, इंग्लिश में बोलते हैं इसको international association of athletics federation, federation, अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स संघ बोलते हैं हिंदी में, अंतर्राष्ट्रीय, अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स संघ बोलते हैं आई ए ए एफ को, विश्व एथलेटिक्स भी बोलते हैं इसको और अंतर्राष्ट्रीय एथलेटिक्स संघ भी बोलते हैं, ठीक है। और जो इसका मुख्यालय है वो कहाँ पे है? वो इसका मुख्यालय है मोनाको में। मोनाको एक सिटी है, मोनाको, वहाँ पे है, ठीक है। और जो इसके मुख्य कार्यवाहक है उनका नाम है सेबेस्टियन कोय, सेबेस्टियन कोय, ये इसके चेयरमैन है, प्रेसिडेंट है सेबेस्टियन कोय, इसको अध्यक्ष बोलते हैं। मधुकर गंगाधर का हाल ही में निधन हो गया, वह किस क्षेत्र से संबंधित थे? वो थे लेखक और वो ऑल इंडिया रेडियो के लिए लिखते थे। और उनके जो दो नोवेल हैं जो काफ़ी फेमस हुए हैं, एक है मोतियों वाले हार, मोतियों वाले हाथ, नोट हार, मोतियों वाले हाथ, और दूसरे जो इनके, उनका नोवेल था वो है हिरना की आंखें, हिरना की आंखें। ये दो नोवेल इनके काफ़ी फेमस है, ये आपको याद रखने हैं। ये ऑल इंडिया रेडियो के लिए लिखते थे, ये थे लेखक। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने शुक्रवार को पैन आईआईटी यूएसए द्वारा आयोजित आईआईटी ग्लोबल 2020 ग्लोबल समिट को संबोधित किया है। इसका विषय क्या है? इसका विषय है भविष्य अब है, यानी future is now, future is now, ठीक है, भविष्य अब है। और जो इसकी इस कमेटी, जो इस समिट थी, इस समिट के जो चेयरमैन थे उनका नाम है संजीव गोयल। संजीव गोयल जो है इस जो समिट के चेयरमैन बनाए गए थे, संजीव गोयल, संजीव गोयल, ठीक है, हिंदी में संजीव गोयल इस कमेटी के चेयरमैन थे। और पैन आईआईटी क्या है? ये है promoting, promoting and enhancing, IIT in USA. इसका हिंदी मतलब है कि आईआईटी का अमेरिका में प्रचार करना, बढ़ाना और प्रचार करना, तो इसको बोलते हैं पैन आईआईटी यूएसए। इसने आयोजित की थी और ये 2003 से आयोजित कर रहा है इस समिट को, और 2020 में इसका विषय क्या था, फ्यूचर इज नाउ, जिसको संबोधित किया है नरेंद्र मोदी ने। तो आज के लिए इतना ही, जल्दी मिलेंगे नई वीडियो में जो कि होगी हमारी नाइन्थ ऑफ दिसंबर की। और आप हमें फॉलो कर सकते हैं यूट्यूब पे, इंस्टाग्राम पे, फेसबुक पे, टेलीग्राम पे। तो चलिए मिलते हैं नई वीडियो में। Thank you so much.